नमस्ते जी, कैसे हैं आप? दोस्तों, भादो मास की इस कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को बहुला चतुर्थी या बहुला चौथ भी कहा जाता है। bahula chaturthi को खास तौर पे भगवान शिव जी की पूरे परिवार यानी शिव जी, माँ पार्वती, श्री कार्तिकेय और गणेश जी नंदी सहित पूजा की जाती है। कुम्हारन से खास इन मूर्तियों को बनवाकर आज इनकी पूजा की जाती है। धार्मिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह पर्व है गायों का, इसलिए खास गाय की मिट्टी की मूर्ति या ऐसी तस्वीर जिसमें श्री कृष्ण भगवान गाय के संग हो और कुछ ना संभव हो तो कम से कम अपने मोबाइल में ही गाय की एक तस्वीर रखकर उनकी पूजा आज अवश्य करें, क्योंकि bahula chaturthi को किए जाने वाले पूजा और उपाय से निसंतान को संतान की प्राप्ति होती है, संतान के सुखों में वृद्धि होती है तथा घर परिवार के सुख समृद्धि में भी बढ़ोतरी होती है और व्यक्ति की हर मनोकामना पूर्ण होती है। सभी प्रकार के विघ्न और संकट को दूर करने के लिए इस व्रत को करना चाहिए। आज के इस वीडियो में bahula chaturthi के शाम को किए जाने वाली एक बहुत ही सरल उपाय जानेंगे। इस उपाय को करने से भगवान जी और गौ माता दोनों की विशेष कृपा प्राप्त होती है और सभी मानसिक और शारीरिक दुखों से छुटकारा मिलता है, मनवांछित फल मिलता है और जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए सभी तरह के विघ्न और संकट दूर हो जाते हैं। यह उपाय आज शाम यानी कि bahula chaturthi के शाम को करना है। उपाय करने के लिए सबसे पहले अपने मुंह हाथ पैर धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब अपने मंदिर के सामने लाल आसन बिछाकर बैठ जाएं। अब मंदिर में शुद्ध घी का एक दीपक जलाएं, साथ ही एक धूप बत्ती भी जलाएं। अब आप भगवान जी को चंदन का तिलक लगाएं, यानी कि यदि आपने शिव परिवार की मूर्तियों को स्थापित किया है तो उन्हें चंदन का तिलक करें। यदि आपने श्री कृष्ण भगवान जी की तस्वीर या मूर्ति स्थापित की है तो उन्हें चंदन का तिलक करें। यदि आपने भगवान विष्णु जी की मूर्ति या तस्वीर को स्थापित किया है तो उन्हें चंदन का तिलक करें। गौ माता की मूर्ति या तस्वीर को भी आप इसी तरह चंदन का तिलक करें, फिर उस पर थोड़ी सी रौली और चावल का तिलक करें। यदि आपके घर के समीप गौशाला हो या गाय उपस्थित हो तो उन्हें भी इसी तरह तिलक करें। गाय रियल में उपस्थित ना हो तो गाय और उसके बछड़े की इस तरह की मूर्ति या तस्वीर मंदिर में स्थापित किया जाता है। यह मूर्ति मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। इसे कामधेनु गाय कहा जाता है।
इस मूर्ति में जैसे कि आप देख सकते हैं, गाय के साथ ही उसका बछड़ा भी होता है। अब आप भगवान जी और गौ माता को पुष्प अर्पित करें। अब आप भगवान जी यानी जिनको आपने स्थापित किया है और गौ माता की मूर्ति या तस्वीर को प्रणाम करें, यानी कि शिव पार्वती जी, कार्तिकेय और गणेश जी और नंदी को प्रणाम करें, कृष्ण भगवान को प्रणाम करें, विष्णु भगवान को प्रणाम करें। फिर भगवान जी को केले का भोग लगाएं। अब आप केलों पर हल्दी से तिलक करें। फिर उसके बाद थोड़े से चने के दाल को पानी से धो लें और थोड़ा सा गुड़ लें और इस गुड़ चने के मिश्रण को भगवान को भोग चढ़ाएं। अब कामधेनु गाय के लिए यह मंत्र पांच बार जप करें। मैं जप करती हूँ, मेरे साथ ही साथ आप भी जप करें। ओम सर्वदेवमये देवी लोकानां शुभ नंदिनी मातर्ममाभीषितं सफलं कुरु नंदिनी। ओम सर्वदेवमये देवी लोकानां शुभ नंदिनी मातर्ममाभीषितं सफलं कुरु नंदिनी। ओम सर्वदेवमये देवी लोकानां शुभ नंदिनी मातर्ममाभीषितं सफलं कुरु नंदिनी। ओम सर्वदेवमये देवी लोकानां शुभ नंदिनी मातर्ममाभीषितं सफलं कुरु नंदिनी। ओम सर्वदेवमये देवी लोकानां शुभ नंदिनी मातर्ममाभीषितं सफलं कुरु नंदिनी। इस मंत्र से कामधेनु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। जैसे कि आप जानते हैं, कामधेनु गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का निवास होता है। समुद्र मंथन के दौरान चौदह मणिरत्नों के साथ ही कामधेनु भी उत्पन्न हुई थी। जब भगवान विष्णु ने कृष्ण अवतार लिया था तो कामधेनु गाय ने बहुला गाय के रूप में अवतार लिया था। कामधेनु मंत्र के जाप से सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूर्ण होती हैं। अब आप कामधेनु और भगवान जी से अपने मन की इच्छा पूर्ण होने की प्रार्थना करें। अब आप स्वयं और घर के सभी सदस्यों को हल्दी का तिलक करें। केलों को gaay ko khila de. अगर गाय नहीं मिले तो आप स्वयं और अपने घर के सदस्यों में बांटकर खा सकते हैं, क्योंकि आपने ऑलरेडी कामधेनु गाय की मूर्ति या तस्वीर को यह प्रसाद चढ़ा दिया। यह उपाय जो पूरे विश्वास से करता है, भगवान उस पर प्रसन्न होते हैं। भगवान जी प्रसन्न होकर सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं और आपकी मनोकामना जल्द से जल्द पूर्ण होती है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, जय श्री कृष्ण लिखकर कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिश्तेदारों व दोस्तों में यह वीडियो शेयर कीजिए ताकि सभी इसका लाभ उठा पाएँ। दोस्तों, हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय श्री कृष्ण, जय श्री गणेश देवा, स्वस्ति।